जय श्री महाकाल हरिहर। मानव जैसा होगा वैसा ही लगेगा, अर्थात मानव अहंकारी होगा स्वयं में तो उसको बुरा ही लगता रहेगा। सत्य हमेशा बुरा और कड़वा लगेगा। मानव को यदि अलंकार होगा, अंदर सुंदर होगा तो उसको अच्छा लगेगा। ये दोनों टेम्परेरी है। पर तीसरा जो होगा वो होगा तदाकार। तदाकार में मानव को सच्चा लगेगा। ठीक है, जैसे है वैसे ही दर्शाएगा और दिखेगा। अर्थात बात समझेंगे, मानव के अंदर जैसा जीवन होता है, जैसा चरित्र होता है, जैसा आचरण होता है, जैसा व्यवहार होता है और जैसे विचार होते हैं, वही प्रकट करता है मानव। जो वचन होते हैं वही प्रकट करता है। और जो मानव आशा करता है, अपेक्षा करता है, आकांक्षा करता है, वही उसको प्राप्त होता है। जो चीज उसको प्राप्त हो रही है, यदि उसको दुख प्राप्त हो रहा है तो कहीं ना कहीं मानव की शंकाएँ हैं कि उसको दुख ही मिलेगा, उसको भय ही मिलेगा, उसको संकट ही मिलेंगे, उसको कष्ट ही मिलेगा, उसको संघर्ष ही मिलेगा। तो जीवन भर वो संघर्ष करते रह जाता है, जीवन भर वो कष्ट, संकट और भोग और रोग से रच जाता है। बात बिल्कुल समझेंगे। हर मानव जाति यदि अहंकार है मानव में, स्वयं में, तो उसको हमेशा कहीं ना कहीं वो अकड़ जाएगा, सटक जाएगा, खटक जाएगा और दबक जाएगा। कहीं ना कहीं वो उसके अंदर पूरी स्टिफनेस होगा, उसकी मसल्स पूरी स्टिफ होंगी। ठीक है, तो बात बिल्कुल समझेंगे। उसको जो भी चीज प्राप्त होगा वो वहीं दुखी में प्रकट बनाता रहेगा और कहीं ना कहीं भय में रहेगा, चिंता में रहेगा। और जो मानो अलंकार है, स्वयं में अलंकार सौंदर्य है, तो उसको अच्छा अच्छा लगेगा। ठीक, ये हर मानव के अंदर है, ध्यान से समझेंगे। हर मानव के अंदर ये तीनों रूप हैं और स्वरूप है। तो अलंकार में मानव को आना है अहंकार से और तदाकार में आना है अलंकार से। तो जब मानव को अच्छा लगने लग जाता है तो ये दोनों टेम्परेरी है, अच्छा और बुरा जो है टेम्परेरी है। ठीक है, बहुत ध्यान से समझेंगे। जहां मानव को अच्छा बुरा लगता है, अहंकार और अलंकार, वो दोनों मिथ है, मायावी है। ठीक है, उसका अस्तित्व नहीं है। जो अच्छा और बुरा हमको जो दिखता है, हमको जो लगता है, पर सच्चा सिर्फ और सिर्फ तदाकार में है। तदाकार मतलब अर्थात जो रूप में है उसी रूप में होना, जो अस्तित्व में है हमारा जीवन का स्थिति, उसी में हमको होना है, उसी के स्वरूप में होना ही तद्रूप है। जैसे ही तत्काल में आप उसी क्षण उसी में समाहित हो जाते हैं, उसी रूप में ढल जाते हैं, उसी को तदाकार कहते हैं और वही सच्चा होता है।
हर ब्रह्मांडी सृष्टि के साथ, पंच तत्वों के साथ उसी प्रकार से हो जाना जैसे वो है, उसके साथ सिंक्रोनाइज कर लेना, उसके साथ बैलेंसिंग कर लेना, ठीक है। तो इसलिए हर मानव जाति को इससे ऊपर उठना है, ठीक है, मतलब अहंकार और अलंकार से, क्योंकि अच्छा बुरे का कॉन्सेप्ट नहीं है, कॉन्सेप्ट है सिर्फ सच्चे का। तो भ्रमित मानव अच्छे और बुरे में ज़्यादा फंसा रहता है, अलंकार और अहंकार में दोनों में ट्रैप है। इसलिए सिर्फ तदाकार में आइए, तदाकार में होइए, परमानेंट आनंद है, परमानेंट सुकून है, परमानेंट मानव सुखी है, और यही होना है। उसमें कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं आता, कोई भी डाइवर्शन नहीं आता, सिर्फ स्वयं में स्थित होइए, परिस्थिति में नहीं, ठीक है। तो परिस्थिति चेंज होती रहती है, पर स्वस्थिति अपने आप की स्थिर हो जाए, वही स्थिरता है। और स्थिरता में बल होता है, वो बल ही चाहिए हर मानव जाति को, ठीक है जी। जीवन में बल चाहिए, ठीक है जी। जय श्री महाकाल, हरिहर।